नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 25 JULY 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शनिवार है, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की आज पंचमी तिथि है जो दोपहर में बारह बजकर के दो मिनट तक है और इसके पश्चात षष्ठी तिथि है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है दोपहर दो बजकर के उन्नीस मिनट तक और इसके पश्चात हस्त नक्षत्र है, परिघ योग बालवकरण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज कन्या राशि में है और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इकतीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े आठ बजे से दस बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज नाग पंचमी है। जन्म कुंडली में राहु और केतु का संबंध सर्प से जोड़ा गया है। वैसे तो ज्योतिष के विद्वान कहा करते हैं कि काल सर्प जैसा कोई दुर्योग नहीं होता और अपना यह प्रभाव नहीं देता। हालांकि ऐसा देखने में नहीं आता है। जिनकी कुंडली में यह कालसर्प योग है, निसंदेह उन्हें परेशानी होती है। राहु की महादशा हो तो परेशानी होती है। बनता काम अंत में बिगड़ता है, बनते बनते काम अंत में रह जाएं, होता होता काम अंत में जाकर के खराब हो जाए, तो कहीं ना कहीं ये प्रभाव देखने में तो अवश्य आता है। अब विद्वानों का अपना अलग अलग मत सदैव से रहा है, कोई नया नहीं है। लेकिन बात अगर परेशानी की हो तो वो तो जनमानस पर आम दिखाई पड़ता है। और जब समस्या हो तो ये कहना कि ये रोग होता है या नहीं, ये विषय तर्क का नहीं वरन उपचार का है। आज शनिवार है, फलस्वरूप आज विशेष आपको प्रयोग करके और जन्म कुंडली में किसी भी प्रकार से राहु आपको पीड़ा प्रदान कर रहे हो, कालसर्प योग हो, इस दुर्योग के कारण आप परेशान हो रहे हो, या किसी भी और ग्रह के साथ बैठकर राहु अथवा केतु आपको कष्ट प्रदान कर रहे हो, ध्यान रखिए कष्ट प्रदान कर रहे हो, क्योंकि कल ही मैंने एक तर्क देकर के समझाया था कि जरूरी नहीं है ये कष्ट प्रदान कर रहे हो, कई बार ये बहुत अच्छा फल दे रहे होते हैं और तब भी हम डर जाते हैं। तो अगर वैसी बात नहीं है, कष्ट ही प्रदान कर रहे हैं, तो आपको आज जो मैं दिव्य प्रयोग बताने जा रहा हूं वो कर लेना चाहिए। तो दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। शुक्र वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, राहु और बुध युति बनाकर मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं, सूर्य का संचरण कर्क राशि में जारी है और कन्या राशि में चंद्रमा गोचर कर रहे हैं। गुरु और केतु युति बनाकर धनु राशि में, तो वहीं शनिदेव मकर राशि में संचरण कर रहे हैं और मंगल मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। तो यह है ग्रह स्थिति। गोचर में इस समय गज केसरी योग, चंद्र मंगल योग का निर्माण हो रहा है। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। पिछले वर्ष भी जब नाग पंचमी का यह शुभ मुहूर्त था, उस दिन भी चंद्रमा कन्या राशि में ही गोचर कर रहे थे। आज मैं आपको सबसे पहले तो यह बताना चाहता हूं कि पिछले वर्ष नाग पंचमी के सुअवसर पर मैंने एक बड़ा ही दिव्य प्रयोग बताया था। हालांकि इस बार लॉकडाउन अभी भी कई जगहों पर चल रहा है या पूरी तरह से मार्केट की स्थिति सामान्य नहीं है। प्रयोग वो अत्यंत श्रेष्ठ है, अत्यंत श्रेष्ठ। किसी भी तरह के काल सर्प दो योग से आप ग्रसित हो तो आपको किसी तरह की कोई शांति नहीं करानी, बस उस प्रयोग को कर लीजिए, काम बन जाएगा। तो वो तो अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति वाला प्रयोग था, लेकिन अभी वर्तमान वैसी स्थिति है नहीं, सो उस प्रयोग को रहने देता हूं। हां, जिन जिन लोगों के पास व्यवस्था हो सकती है, जो सक्षम हैं, उनके लिए मैं ऊपर यहां लिंक दे देता हूं, वो राशिफल ही है, आप उतना भाग प्रारंभ का देख लीजिएगा जाकर के। अगर आपके पास व्यवस्था है कि आप कालसर्प शांति का प्रयोग करना चाहते हैं विधिवत, तो आप अवश्य कर लीजिए। पिछले बार तो मैं मेरे द्वारा किया हुआ, चाहे वो रुद्र सूक्त का पाठ हो या रुद्राष्टाध्यायी का पाठ, वो भी उपलब्ध नहीं था, अब तो वो भी उपलब्ध है। यानी वो प्रयोग और विधिवत, उसमें मैंने अभिषेक की बात कही थी, वो तो आप बड़ी आसानी से कहीं भी कर सकते हैं, वो इतना आसान है। लेकिन लॉकडाउन इस समय काफी मुश्किल में डाल सकता है, कई लोग नहीं कर पाएंगे। फिर भी मैंने लिंक ऊपर दे दिया है, आप देख लीजिए। अगर आपको लगता है कि आप कर सकते हैं तो कर लीजिए, अन्यथा ये उपाय करिए। आप सबसे पहले तो नाग पंचमी के दिन प्रायः वर्ष पर्यंत किसी भी प्रकार के सर्प दंश सर्प दोष से और सर्प पीड़ा से, सामान्य सर्प की बात भी कर रहा हूं, पीड़ा से मुक्ति हेतु आज नमक का परित्याग करना चाहिए। नमक अपने भोजन में शामिल नहीं करना चाहिए, मीठा भोजन करना चाहिए। इसके पश्चात आज आपको मैं बता दूं कि प्रयोग के रूप में आपको नाग का मंत्र पिछले वर्ष भी बताया था, फिर बोल देता हूं, नमोस्तु सर्पेभ्यो जे के च पृथ्वी मनु जे अंतरिक्षे जे जे दिवितेभ्यः सर्पेभ्यो नमः। ये मंत्र डिस्क्रिप्शन में भी इस बार दे देता हूं, पिछली बार भी बोल के मैंने बताया था, वहां से भी आप ले सकते हैं, कोई बहुत समस्या नहीं इस मंत्र के बारे में। मैं चाहता हूं कि जिन लोगों की कुंडली में राहु और केतु जन्य किसी भी प्रकार की पीड़ा है, वो किसी भी तरह से पीड़ित हैं, तो इस मंत्र का 108 बार जप कर काले रंग के कपड़े में सवा पाव काला तिल और सवा पाव आपको उड़द, नोट करिए, सवा पाव काला तिल और सवा पाव काला उड़द, इसको बांधकर और अपने ऊपर से 7 बार घुमाकर, और आज तक लोग इसी चक्कर में घूमते रह जाते हैं कि क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। खैर, बड़ा सामान्य सा विषय है, घर की आम गृहिणियां जानती हैं, हर महिलाएं, ग्रामीण सभ्यता की महिलाएं इन सब चीजों को जानती हैं। मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत तर्क और बहुत बड़ा बहस का विषय है। तो अपने ऊपर से 7 बार घुमाकर या तो कहीं दान कर दीजिए अगर कोई लेता है, या फिर आप प्रवाहित जल में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मछलियां इसको खा जाएंगी। तो आपके पास जो व्यवस्था हो आप दान ही कर दीजिए, क्योंकि ऐसा तो है नहीं जल में डालेंगे तो फैल जाएगा, वैसे नुकसान जल को नहीं है इससे, क्योंकि ये अन्न है और कोई भी जीव उसको खा जाएगा, इससे जल को कोई क्षति नहीं पहुंचने वाली है। और फिर भी अगर दिक्कत हो तो आप दान कर दीजिए किसी जगह पर, ये अवश्य करिएगा। और बाकी लोग जिनके पास व्यवस्था हो सकती है, वो लिंक में जो मैंने वीडियो का आपको लिंक शेयर किया है वो आप चले जाइए, उसको देख लीजिए। और मैं तो चाहूंगा वो प्रयोग सभी लोग कर लें, किसी भी तरह का दुर्योग दोष शांत हो जाएगा, राहु और केतु जन्य। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। कार्यक्षेत्र में खुशी मिलने वाली है, दिन बहुत बढ़िया है। कोई महत्वपूर्ण कार्य आपके ही हाथों सुसंपन्न होगा और हर मामले में आज साथ के लोग भी मददगार होंगे। मिला जुला करके देखा जाए तो सावधानी के साथ आगे बढ़ते चले जाइए। गजकेसरी का जहां लाभ मिल रहा है, वहीं चंद्रमंगल योग का लाभ भी आपको मिल रहा है। चंद्रमा उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं, जो कि सूर्य का नक्षत्र है, सो कार्यस्थल पर अधिकारियों का भी पूरा पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा और अधीनस्थ लोगों का तो कहना ही नहीं, वो भी आपके साथ ही खड़े आपको दिखाई पड़ेंगे।
मिला जुला करके अपनी सेहत का ख्याल रखते हुए और किसी से वाद विवाद बिना किए फालतू का दिखावा नहीं करना है, किसी से किसी भी तरह का वादा नहीं करना और उलझना नहीं है। बस दिन को शांति से बीतने दीजिए, अच्छा है। अगर कहीं कोई मसला आपका है जो कोर्ट कचहरी इत्यादि में चल रहा है, कोई लंबित मामला है, तो वहां आपका पक्ष मजबूत होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और कारोबारियों के लिए, व्यापारियों के लिए भी दिन बेहद खास है। व्यापार में सफलता मिलने वाली है, व्यापार बढ़िया जाएगा। आप छोटे कारोबारी हैं तो, व्यापार बड़ा है तो हर तरह से दिन लाभदायी है। किसी को पैसे उधार नहीं देना और उधार लेने के लिए प्रयत्नशील थे तो वो काम अपने आप बन जाएगा। चोट चपेट का भय है आज। आज जरूरी नहीं कि अपने वाहन से, किसी और के वाहन से भी चोट लगने का भय है, सो जरा सावधान रहिएगा। और कार्यस्थल पर आपका कोई मित्र परेशान होगा, उसकी आप हो सके तो मदद करिएगा, यानी किसी मित्र की मदद आज आपको करनी पड़ सकती है। वहीं मकान भूमि से संबंधित कोई कार्य करने वाले हैं तो उसमें पूरी तरह सावधानी रखनी है। प्यार का इजहार करना आपके लिए बेहद बढ़िया होगा, कर सकते हैं। और दाम्पत्य जीवन सामान्यतः ठीक है। विद्यार्थियों के लिए आज जरूर थोड़ी चिंता है, परिणाम जो आपको मिलेगा मेहनत के अनुकूल न मिलने के कारण असंतुष्टि आपको होगी। वैसे कोई विशेष ये परेशानी है नहीं, सामान्य ही बात है, पर फिर भी अगर आपको ज्यादा चिंता होती है तो और मेहनत करिए, आने वाले दिनों में आप सब कुछ ठीक कर लेंगे, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज छह और लकी कलर आपके लिए आज हल्का हरा है। आज का प्रयोग करिए, दिव्य महाप्रयोग कर लीजिएगा, इससे आपको फायदा मिलेगा। ज्यादातर लोगों की कुंडली में राहु और केतु जन्य पीड़ाएं होती ही हैं और विशेषकर मेष राशि के हैं तो आपको कर लेना चाहिए। साथ ही साथ भोलेनाथ पर किसी द्रव्य से उनका अगर अभिषेक कर रहे थे वो अवश्य करिएगा। वृषभ की बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली की स्थितियों को देखते हुए मैं कह सकता हूं आज आपको सावधान होना होगा। अचानक धन की हानि हो सकती है। आपकी लापरवाही, बहुत जल्दी किसी पर विश्वास कर लेना और बिना योजनाबद्ध ढंग से काम किए, या यूं कहें कि योजनाबद्ध ढंग से काम न करने के कारण आपको कोई भयंकर नुकसान या कोई परेशानी में आप फंस सकते हैं। हालांकि एक बात आपको बता दूं, आज आपकी छठी इंद्रिय पूरी तरह जागृत होगी, पूर्वाभास आपको होता रहेगा, पता होगा, लेकिन कहीं ना कहीं आप इसे गैर जिम्मेवाराना हरकत कहिए, जल्दबाजी में आकर के किसी पर भरोसा करके गलती करेंगे। सो मैं एक सलाह देना चाहता हूं, एकाग्र होकर के शांति के साथ, धैर्य के साथ आगे बढ़िए। किसी तरह की जल्दबाजी आज आपके पक्ष में नहीं जाने वाली है, आपको नुकसान हो जाएगा। कहीं भी बिना सोचे विचारे बिना बोल देना, कहीं भी सोचे विचारे बिना पैसा लगा देना, किसी की बातों में आकर के किसी को पैसा उधार दे देना, ऐसी कोई गलती मत करिएगा। कोई नई योजना बनाने के लिए दिन है तो बहुत अच्छा, किसी नई योजना पर काम करने के लिए दिन बहुत बढ़िया नहीं है। आज आपको छोटी छोटी बातों का ही ध्यान रखना है, छोटी छोटी चीजों को जोड़कर ही बड़ी सफलता आपको मिल सकती है। संतान की ओर से कोई अच्छी खबर मिलेगी, ये बढ़िया है। और व्यापारियों के लिए दिन मिला जुला परिणाम देने वाला है। व्यापार में बहुत अच्छा नहीं है, फायदा कम रहेगा। नौकरी पेशा अगर हैं आप तो थोड़ी परेशानी हो सकती है, सो जरा सोच समझ करके ही बातचीत करिए। बॉस के साथ मतभेद या मनभेद की स्थिति, या हो सकता है आपकी चुगली कर दी जाए, आपको बहुत सावधान रहना होगा।
और किसी की बुराई आज बिल्कुल नहीं करनी है और किसी को सलाह देना, कई बार इंसान क्या करता है कि उसको लगता है कि मैं उसका हितैषी हूं, क्यों ना उसको सलाह दे दूं। आज ये काम बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि जिसको सलाह देंगे वही आपका शत्रु बनेगा। दाम्पत्य जीवन में अनबन की स्थिति होगी, प्रेम संबंध में तनाव रहेगा और प्रेमी का मूड हो सकता है ठीक भी ना हो। विद्यार्थियों के लिए दिन वैसे ठीक है, आज विद्यार्थियों के लिए कोई परेशानी नहीं है, सब कुछ ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत में वैसे तो कोई विशेष परेशानी नहीं, परंतु कफजन्य रोगों से आज आपको थोड़ा परेशानी हो सकता है और सरदर्द की शिकायत भी होगी, सो सावधान रहिएगा। आज का दिव्य महाप्रयोग अवश्य कर लीजिएगा। सर्पजन्य जो भी दोष होंगे उससे मुक्ति मिलेगी, और कुछ नहीं तो कम से कम नमक का त्याग करेगा, मीठा भोजन पूरे दिन कर लीजिएगा, इससे भी आप फायदे में रहेंगे। और पूर्व से किसी द्रव्य से भोलेनाथ का अभिषेक करते आ रहे थे तो जारी रहना चाहिए। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। मिथुन की बात कर लेते हैं। सकारात्मक विचारधारा और दिल दिलो दिमाग को खुला रख करके सबके लिए अच्छा सोचते हुए जब आगे बढ़ेंगे तो दिन आपके लिए बढ़िया हो जाएगा। आज आपको सबके हित में सोचना होगा। आज आपकी सोच ऐसी बनानी है कि केवल मेरा फायदा हो ना, सबका फायदा हो, मैं ऐसा काम करूं। कार्यक्षेत्र में समय हो सकता है आपके विपक्ष में चले, सहयोगी हो सकता है आपका समर्थन न करें, लेकिन एक प्लस पॉइंट है, उच्चाधिकारियों का समर्थन आपको मिलेगा, सो बड़ी बात है। धन लाभ के लिए कोई योजना बना रहे हैं, बहुत अच्छी बात, परंतु निवेश करने के लिए दिन ठीक नहीं है। एक और बात आपको बताना चाहता हूं, घर का माहौल खराब ना हो, इस बात का ख्याल रखिएगा। हो सकता है प्रातःकाल घर का माहौल खराब हो जाए, घर में तनातनी की स्थिति, तनाव की स्थिति व्याप्त हो जाए, सावधान रहना होगा। व्यापारियों को व्यापार बढ़ाने के लिए प्रयत्न तो करना है, लेकिन निवेश बहुत ज्यादा नहीं करना, मेहनत से जो हो सकता है करिए, या व्यापार में आगे के लिए विचार करिए। आज ही सब कुछ हो जाए ऐसा कुछ नहीं सोचना। कोई भी सौदेबाजी इत्यादि कर रहे हैं अपने व्यापार के लिए, कोई सौदा लेना चाहते हैं आप जरूर लीजिए, परंतु आज पैसा नहीं देना, निवेश नहीं करना, ध्यान रखना है। और जिन लोगों की नौकरी चली गई है उनके लिए दिन बढ़िया है, प्रयास करिएगा तो सफलता मिलेगी। वहीं संतान के कारण आज आपको चिंतित होना पड़ेगा। संतान को चोट चपेट इत्यादि की परेशानी हो सकती है, सो जरा संतान के लिए सावधान रहिएगा। संतान के कारण कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता है, सावधान रहना है। प्रेमी के प्रति अगर मन में कोई भावना है तो आज अपनी इन भावनाओं को अपने मन में ही रखिए, प्रेमी के सम्मुख उजागर मत करिए। दाम्पत्य जीवन में प्रातःकाल ही तू तू मैं मैं की संभावना है, होना वैसे नहीं चाहिए, इसको ठीक करिए। और जीवन साथी का सहयोग आज आपके लिए बेहद जरूरी है। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए, इससे फायदा मिलेगा। और हो सके तो उनसे भी राय लीजिए, अगर आप कहीं परेशान हैं तो उनसे बात करिए, आपकी समस्या दूर होगी। विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा परिणाम देने वाला नहीं है, वरन कहीं ना कहीं सिरदर्द से परेशानी आज आपको हो सकती है, मानसिक रूप से अशांत होंगे। भोजन का ख्याल रखिएगा, जैसा मैंने कहा था भोजन में नमक का परित्याग कर दीजिएगा तो अच्छा रहेगा, कई तरह की बीमारियों और परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। और आज का दिव्य महाप्रयोग करिएगा, भोलेनाथ के ऊपर अगर पूर्व से किसी द्रव्य से उनका अभिषेक करते आ रहे थे तो वो जारी रहना चाहिए। लकी अंक आपके लिए आज पांच, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है।
कर्क की बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन बेहद खास, बहुत बढ़िया है। हर प्रकार से दिन आज आपका बढ़िया है, आपके फायदे के लिए है, आपके पक्ष में है, आत्मविश्वास से भरे हुए हैं आप। जितने भी आपके सोचे हुए काम पूरे होते चले जाएंगे, भाग्य का साथ मिलेगा, योजनाएं आपकी पूर्णतः सफल होने वाली हैं। परिवार के मध्य अगर कोई गलतफहमी उत्पन्न हो गई है तो क्यों ना एक बार बातचीत करके उसे सुधार करने की उसमें कोशिश की जाए। ऐसा आप करिएगा, ऐसा आप करेंगे तो आपको इसमें सफलता मिलेगी। कोई पुराना विवाद है, कोई परेशानी है, उसे खत्म करने का प्रयत्न करिए। और हां, एक बात और, अपने खर्च पर कंट्रोल रखिए और कार्यस्थल पर कोई भी बात बोलने से पहले बहुत सोच समझ लेना। ऐसी कोई बात मत कहिए जिससे बाद में कोई तोड़ मरोड़ कर आपके खिलाफ इस्तेमाल कर ले। अपने काम के प्रति आप ईमानदार हैं, ईमानदारी बनाए रखिए। आप बहुत जल्दी भावुक और दूसरों पर भरोसा कर लेते हैं, इस पर आप कोई दिक्कत नहीं है, परंतु आज आप इतना ज्यादा उत्साहित रहेंगे कि दूसरों की मदद करने में ही अपना समय खराब करेंगे। मदद बहुत अच्छी बात है, लेकिन पहले अपना ही देखिए। व्यापारियों के लिए दिन बेहद श्रेष्ठ है। ऑफिस हो, दुकान हो, इसमें कुछ बदलाव भी करना चाहते हैं, खरीद इसको बदलना चाहते हैं, आप विचार कर सकते हैं। कारोबार के सिलसिले में छोटी मोटी अगर यात्रा भी करते हैं तो आपको फायदा मिलेगा। जीवन साथी से सहयोग, प्रेम संबंध में मजबूती, दाम्पत्य जीवन पूरी तरह सुखमय, जीवन साथी की ओर से कोई खुशखबरी आपको मिले। और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्यतया ठीक है, बहुत अच्छा नहीं, सामान्य मीडियम। सेहत संबंधित कोई विशेष परेशानी तो नहीं है, थका, थकान और आलस्य की स्थिति दिखाई पड़ रही और कोई विशेष परेशानी नहीं है। आज का दिव्य महाप्रयोग अवश्य कर लीजिएगा। आज माथे पर अपने केसर का तिलक आपको लगा लेना चाहिए और भोलेनाथ का पूर्व से किसी द्रव्य से अभिषेक करते आ रहे थे तो वो जारी रहना चाहिए। लकी अंक आपके लिए आज नौ, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात सिंह की कर लेते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन खास है और इस दिन को और खास बनाइए। धन कमाने के लिए, व्यापार में निवेश करने के लिए या निवेश भविष्य में करने के लिए अगर कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ विचार करना चाहते हैं, किसी से जानकारी लेना चाहते हैं, मौका बड़ा खास है। आज इस दिन का लाभ उठाइए। आज किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से, ऐसा व्यक्ति जो कि खुद जानकार हो, आपकी मुलाकात हो सकती है। तो वहीं किसी पुराने दोस्त से आपकी मुलाकात हो सकती है, दोस्तों के साथ बातचीत होगा, हो सकता है थोड़ा समय भी व्यतीत हो, बढ़िया है। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, भाइयों से, हर किसी से आपको मदद भी मिलती रहेगी। कार्यस्थल पर भी अगर देखा जाए तो दिन बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा बीतने वाला है। विपरीत के प्रति आकर्षण थोड़ा बढ़ेगा, लेकिन किसी भी विपरीत को आकर्षित होना या आकर्षण बढ़ना तो ठीक है, किसी तरह का अभद्र कमेंट पास करना, कोई टीका टिप्पणी करना आज ठीक नहीं है, तो कभी भी ठीक नहीं है। आज क्यों ना करिए ऐसा कोई काम। और कोई भी महत्वपूर्ण कार्य अगर जो करना चाहते हैं, प्रारंभ करना चाहते हैं, योजना बनाइए, योजना बना करके आगे बढ़िए। मन की बात आज किसी से शेयर नहीं करना बहुत जरूरी है, तो देख लीजिएगा वो व्यक्ति विश्वसनीय है या नहीं है। व्यापारियों को व्यापार से संबंधित टेंशन तो रहेगी, लेकिन चिंता मत करिए, आगे बढ़ते चले जाइए। व्यापार में टेंशन क्यों होगा? आपके कर्मचारियों के कारण। हो सकता है आपके नीचे जो काम करने वाले लोग हैं, आपके जो कर्मचारी हैं, उनके चलते आपको परेशानी हो जाए, भाग दौड़ थोड़ी ज्यादा रहेगी।
तो वहीं यात्रा की भी योजना बनने वाली है। एक बात फिर से आपको बताना चाहता हूं, कोई काम जबरदस्ती नहीं करना है, कोई काम जबरदस्ती पूरा करने की कोशिश आपको नहीं करनी है, जो शांति से हो जाए वही करना है। जीवन साथी के रवैये से हो सकता है थोड़ी परेशानी हो, लेकिन जीवन साथी को साथ लेकर के चलिए, सब अच्छा रहेगा। शादीशुदा लोगों के लिए दिन थोड़ा सा थोड़ा सा मुश्किल है। जीवन साथी की कोई बात आपको चुभ भी सकती है, या जीवन साथी का अपने स्वास्थ्य के प्रति गैर जिम्मेवाराना हरकत आपको परेशानी में डाल सकता है, आपको दुखी कर सकता है, आपको टेंशन में डला सकता है। विद्यार्थियों को आज एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी, सो जरा सावधान रहें और मेहनत करें। और सेहत के मामले में अगर देखा जाए तो सावधान रहना है, चोट चपेट की घटना आज घटित हो सकती है, सो वाहन इत्यादि चलाते हैं तो जरा सावधान रहिएगा। आज एक छोटा सा पहले तो आपको उपाय बता दूं कि आज का दिव्य महाप्रयोग जो मैंने बताया है वो आपको कर लेना है, और भोलेनाथ के ऊपर पूर्व से किसी द्रव्य से आप उनका अभिषेक करते आ रहे थे तो वो अवश्य करिएगा। और साथ ही साथ आज माथे पर केसर का तिलक आपको लगाना है, इससे आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज आठ और लकी कलर आपके लिए आज हरा है। बात कन्या की कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? सामान्यतया दिन थोड़ी परेशानी देगा, लेकिन एक बात आपको बता देता हूं कि अगर दोस्तों से, भाइयों से या जो आपके अपने शुभचिंतक हितैषी हैं उनसे आप मदद लें तो आपको कोई परेशानी ना हो। पूर्व में जो भी आपने प्रयत्न किया है, प्रयास किया है, उसका आपको लाभ मिलेगा। लापरवाही से बचना है। आपका जो मूल स्वभाव है मैनेजमेंट करके आगे बढ़ना, आज कम से कम अपने मूल स्वरूप का ध्यान रख करके मैनेजमेंट करते हुए आगे बढ़िए। कोई ऐसा कदम बिल्कुल मत उठाइए जिसमें ऊंचाई की जगह आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ जाए, आपको नुकसान हो जाए। नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए तो अगर कोई पदोन्नति से संबंधित बातचीत चल रही थी तो वो बात आज भी स्थिर स्थिर रहेगी, उसमें कोई विशेष प्रगति नहीं होने वाली है। व्यापारियों के लिए बता दूं कि व्यापार में कहीं ना कहीं थोड़ी अशांति की स्थिति रहेगी, जिस तरह का लाभ मिलना चाहिए वो न मिल पाने के कारण आप थोड़े परेशान होंगे। आमदनी बढ़ाने के प्रयत्न तो अवश्य आप करेंगे, लेकिन जिस तरह की चाह है वो पूर्ण होती दिखाई नहीं पड़ रही है। किसी से बिना सोचे समझे अगर कोई वादा करते हैं तो जरा सावधान हो जाइए, ये वादा आपको भारी पड़ेगा। एक बात आपको बता दूं, आज फिर से वही दोहरा देता हूं, दोस्तों से और कुछ खास लोग चाहे आपके भाई से मदद मिल जाए, मदद से ही आपका सारा काम होगा, चाहे नौकरी पेशा है तो व्यापारी है तो मदद आज अवश्य लीजिएगा और आक्रामक बिल्कुल मत होइए, नहीं तो परेशान अवश्य होना पड़ेगा। कर्ज लेन देन के दृष्टिकोण से दिन ठीक नहीं है, देना भी नहीं लेना भी नहीं है। जीवन साथी से भी आज आपको मदद मिलने वाली है, जीवन साथी का सम्मान करिए। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है और विद्यार्थियों के लिए आज सफलता प्रदायक है। दिन समय बेहद अनुकूल है। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत में अगर कोई पूर्व से आ रही परेशानी थी, कोई कष्ट था, वो दूर हो जाएगा। हालांकि फिर भी आपके खान पान के कारण खान पान में लापरवाही के कारण एसिडिटी से संबंधित परेशानी हो सकती है। भोजन में का ख्याल रखिए, परहेज करिए और आज हो सके तो नमक का त्याग अवश्य कर दीजिएगा। पूर्व से किसी द्रव्य से भोलेनाथ का अभिषेक करते आ रहे थे तो वो जारी रखिएगा और आज का दिव्य प्रयोग अवश्य कर लीजिएगा, क्योंकि राहु और केतु से लगभग लोग परेशान रहते हैं, आपको फायदा मिलेगा करके। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। तुला की बात कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन परेशानी भरा है, सावधान रहना है। हो सकता है किसी नजदीकी दोस्त, मित्र या किसी अपने खास को आज पैसा भी देना पड़ जाए या धन से आपको उनकी मदद करनी पड़ जाए। कार्यस्थल पर अधिकारी अगर कोई बात कहते हो तो सीधा काटिएगा मत, बल्कि उनसे सहमति ही दिखाइएगा, नहीं तो आज आप नौकरी में भी मुश्किल में पड़ने वाले हैं। कामकाज में अगर आपके कोई बदलाव कराना चाहता है या कोई अधिकारी, उच्चाधिकारी कहता है कि आप गलत कर रहे हैं, तो तत्क्षण उनकी बात मान लीजिए और उसमें सुधार करने की बात उनसे कहिए। किसी बुजुर्ग से अगर कोई सलाह आपको मिल रही है तो हंसी में उड़ाना और अपने आप को ज्यादा स्मार्ट समझना आज आपको भारी पड़ जाएगा। सो अगर कोई बुजुर्ग आपको कोई राय दे, मान लीजिए, समस्या का समाधान उसी में है। किसी भी तरह की सफलता के लिए धैर्य की आवश्यकता होती है। आज धैर्य ही आपका मूल साथी है। समय के साथ चलिए, समय आपका इंतजार नहीं करेगा, समय के साथ चलेंगे, इसी में आपका भलाई। और एक और बात बता दूं कि अच्छा समय भी आएगा, बस धैर्य के साथ आगे बढ़िए। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य, व्यापार में बहुत ज्यादा आगे बढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बहुत लाभ की जगह नुकसान हो जाएगा। और किसी पर विश्वास करके उधार नहीं देना, पैसा नहीं देना, इनकम में आज कमी आने वाली है, जल्दबाजी में कोई काम आपको नहीं करना, अन्यथा काम अवश्य बिगड़ेंगे। एक और बात, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करेंगे तो काम सारा बिगड़ जाएगा। सो सबसे पहले तो आपको बताना चाहता हूं, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा मत करिए। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद दिखाई पड़ रहा है और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव आज नहीं भेजना चाहिए। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में आज नहीं लगेगा। थकान और नींद की कमी से आप परेशान हो सकते हैं, आंखों में जलन की शिकायत हो सकती है। हाँ, पुराने रोग भी आज आपको परेशान कर सकते हैं, तो जरा सावधान रहिएगा। सबसे पहले तो बता दूं, भोलेनाथ का अभिषेक पिछले कुछ दिनों से अगर आप किसी द्रव्य से करते आ रहे थे तो वो जारी रहना चाहिए और आज का दिव्य महाप्रयोग अवश्य कर लीजिएगा, आपको फायदा मिलेगा। वैसे भी आपको जरूरत है, इस समय ढैया चल रही है आपको, और काला तिल और उड़द मैंने बताया उससे आपको फायदा ही मिलने वाला है। और एक और बात आपको बता देना चाहता हूं कि शिव मंदिर में आज जाकर के शिव जी का दर्शन भी करिएगा, आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज मैरून है। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन सामान्यतया फायदे, फायदा देने वाला है। धन लाभ की स्थिति बन रही है, किसी से कोई उपहार प्राप्त हो सकता है। तो वहीं देखा जाए तो कार्यस्थल पर अधिकारी वर्ग भी आपसे पूरी तरह से खुश दिखाई पड़ रहे हैं। अधिकारियों का पूरा पूरा समर्थन, सहयोग प्राप्त होगा। कोई बड़ा फैसला करने के लिहाज से दिन बहुत बढ़िया है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अत्यंत श्रेष्ठ है। सो आज पढ़ाई में पूरा का पूरा ध्यान लगाइए, मन केवल शिक्षा की ओर ले जाइए। अपने सिलेबस में कोई चेंजिंग करना चाहते हैं तो जरूर करिए। जरूरत पड़ने पर सीनियर से मदद आपको शिक्षकों से भी ऑनलाइन बातचीत करके या फोन के माध्यम से आपको सहयोग मिल जाएगा।
आज आप जितना हो सके एकाग्र होकर के काम करिए और जितने भी एकाग्रता के काम हैं उन्हें आज आप पूरा करिए। हर काम में आपको सफलता मिलेगी। दिन सभी प्रकार से बढ़िया है। किसी पुराने परिचित से आपकी मुलाकात हो सकती है। कोई अधूरा छूटा हुआ काम आज पूरा हो सकता है। विवादों से बचना होगा, किसी भी प्रकार के विवाद का हिस्सा नहीं बनना होगा। व्यापारियों के लिए दिन लाभप्रद है। व्यापार में निवेश करने के लिए, व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, श्रेष्ठ लाभ मिलेगा। अपने खर्च पर नियंत्रण रखिए और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। प्रेम विवाह संबंधित अगर कोई मसला या मामला है तो वो सुलझ जाएगा और विपरीत के प्रति आज कुछ ज्यादा ही आप आकर्षित हो रहे हैं, इस पर नियंत्रण रखिए। दाम्पत्य जीवन सुखद दिखाई पड़ रहा है, तो मिला जुला करके दिन ठीक है, इस दिन का लाभ उठाइए। गले से संबंधित या दंत रोग से अगर पूर्व से पीड़ित हैं तो आप परेशान हो सकते हैं, जरा अपना ख्याल रखिएगा। भोजन में नमक का त्याग आज आपके लिए बढ़िया रहेगा। और एक और बात बता देना चाहता हूं कि आज का दिव्य महाप्रयोग करिएगा। पूर्व से किसी द्रव्य से भोलेनाथ का अभिषेक करते आ रहे थे तो वो जरूरी है, कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। बात कर लेते हैं धनुराशि की। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। धनुराशि के जातकों के लिए दिन बेहद खास है। पिता की सलाह से अगर कोई कार्य आप करते हैं तो बहुत फायदा आपको होगा। दिन बढ़िया बीतने वाला है। हर मामले में आपको बस सावधान रह करके आगे बढ़ते चले जाना है। दिन चूंकि आपके पक्ष में है सो हर कार्य बहुत ही आसानी से हो जाएगा। ज्यादातर कार्य आपके समय से पूर्व ही पूर्ण हो जाएंगे। नौकरी पेशा है तो बढ़िया, नौकरी चली गई है तो नई नौकरी का प्रस्ताव आपको मिलेगा। किसी भी फैसले को लेकर के संकोच में मत पड़िए, उसका पहले बृहत रूप से एक बार विश्लेषण करिए, जो फैसला आप ले रहे हैं उससे क्या फायदा क्या नुकसान, और आगे बढ़ जाइए। व्यापारियों के लिए भी अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा है दिन। व्यापार के लिए आज का दिन लाभप्रद है। छोटे व्यापारी हो या बड़े व्यापारी, सभी तरह के व्यापारियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। विशेष करके अगर इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित चीजों का आपका व्यापार है तो आज का दिन बेहद खास है। निवेश का कोई बड़ा ऑफर आपको मिलने वाला है। हालांकि अभी इस ऑफर पर विचार करना है, जैसा मैंने प्रारंभ में ही कहा, क्या फायदा और क्या नुकसान समझ लेना है। वैवाहिक जीवन पूरी तरह से सुखमय। अविवाहित लोगों को विवाह का प्रस्ताव मिलेगा। प्रेम संबंधों में सफलता, प्यार का इजहार करने के लिए भी दिन बहुत बढ़िया। और विद्यार्थियों के लिए तो खैर दिन बढ़िया है ही, अनुकूल है दिन, अच्छी सफलता मिलेगी। सेहत में कोई विशेष परेशानी नहीं। कफजन्य रोगों से आप परेशान हो सकते हैं, अपना ख्याल रखिएगा। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज सफेद। भोलेनाथ का पूर्व से किसी द्रव्य से अगर अभिषेक करते आ रहे थे तो वो जारी रखिएगा। आज का दिव्य महाप्रयोग अवश्य करिएगा। मकर की बात कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। सामान्यतया गोचर कुंडली में चंद्रमा भाग्य भाव में संचरण कर रहे हैं, लेकिन कुछ न कुछ परेशानियां आज लगी रहेगी। निजी जीवन में कुछ बदलाव की स्थिति दिखाई पड़ रही है। यात्रा हो सकती है जो कि आकस्मिक होगी और आपके लिए नुकसानदेह भी। यात्रा से आपको बहुत सावधान रहना है। जो भी कार्य आप हाथ में लें पहले सोच लें कि आप पूरा कर पाएंगे या नहीं। ऑफिस हो या फील्ड, आज मेहनत थोड़ी ज्यादा होगी और हो सकता है उच्चाधिकारियों से भी थोड़ी सी गर्मा गर्मी हो जाए या कोई उच्चाधिकारी आपकी बात को, आपके कार्य को लेकर के परेशान आपको कर दे, या हो सकता है उसमें कोई टीका टिप्पणी या कमी निकाल दे, परेशान होना पड़ सकता है।
आमदनी बढ़ाने के लिए अगर प्रयत्नशील हैं, जरूर अपना प्रयत्न जारी रखिए, लेकिन आज कोई बड़ा कदम नहीं उठाना। व्यापारियों के लिए दिन बहुत अच्छा नहीं है। किसी पुराने विवाद के कारण आज आप पूरा दिन आपका परेशानी में जा सकता है। नकारात्मक सोच को भारी मत पड़ने दीजिए अपने ऊपर। परेशान है, टेंशन में है, ठीक है, परंतु न तो ज्यादा भावुक होना है न ज्यादा नकारात्मक। भावुक होंगे तो भी कोई कदम उठाएंगे, क्रोध में गुस्से में नकारात्मक होकर के कोई कदम उठाएंगे उससे भी आपको नुकसान ही होगा। प्रेम संबंध में उतार चढ़ाव की स्थिति होगी। हाँ, जीवन साथी का सहयोग आज बड़ा मायने रख रहा है। जीवन साथी का सहयोग ही आज आपके लिए फायदेमंद होगा। और विद्यार्थियों के लिए अगर देखा जाए तो मेहनत भरा है दिन, मेहनत कीजिए। सेहत में आज उतार चढ़ाव की स्थिति है, सावधान रहना होगा। खान पान का विशेष रूप से ख्याल रखना होगा। नमक का आज त्याग कर दीजिएगा और पूर्व से किसी द्रव्य से भोलेनाथ का अभिषेक करते आ रहे थे तो वो जारी रहना चाहिए। आज का दिव्य महाप्रयोग अवश्य कर लीजिएगा। और साथ ही साथ लकी अंक की अगर हम बात करें तो लकी अंक आपके लिए एक है और लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। बात कुंभ राशि की कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है, सावधान रहना होगा। वक्त आज आपके पक्ष में नहीं है, सो कुछ ना कुछ परेशानी आती रहेगी। कार्यस्थल पर भी कुछ परेशानी होगी। कोई नया कार्य शुरू करने के लिए दिन बिल्कुल ठीक नहीं है। और नौकरी के लिए अगर कहीं प्रयत्न किए थे और वहां से अगर जवाब आता है तो आपके पक्ष में नहीं होगा, या आज भी स्टिल वैसे ही आपको इंतजार करना होगा। व्यापारी वर्ग, नौकरी पेशा दोनों के लिए मेहनत भरा है दिन और मेहनत का जितना परिणाम मिलना चाहिए, जो श्रेष्ठ परिणाम मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा। फिर भी एक बात आपको बताना चाहता हूं, समय को व्यर्थ मत गंवाइए। अपने कार्य को ठीक करने में, अपने कार्य को आगे बढ़ाने में जुट जाइए। कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, अभी कदम आगे बढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। पूरी तरह से उसके बारे में समझ लीजिए, विचार कर लीजिए, आगे तभी कदम बढ़ाइएगा। रुका हुआ पैसा वापस मिलने का योग बन रहा है। तो कारोबारियों के लिए बता दूं कि व्यापार व्यवस्थित है। व्यापार के सिलसिले में छोटी मोटी आपको यात्रा करनी पड़ सकती है जो कि बिल्कुल कष्टदायी होगी। निवेश और खर्च दोनों ही मामलों में आज कोई अचानक फैसला मत लीजिए, नहीं तो नुकसान अवश्यंभावी है। जमीन जायदाद से संबंधित कोई खरीदारी करना चाहते हैं, कोई बड़ा निर्णय करना चाहते हैं, सावधान रहिए। लेन देन में आज झूठ का प्रयोग नहीं करना, वाणी पर नियंत्रण रखना है, किसी को अभद्र नहीं बोलना, मुश्किल इसी से आएगा। अविवाहित लोगों को अगर कहीं विवाह का प्रस्ताव भेजना है तो आज नहीं भेजना चाहिए। जीवन साथी से सहयोग जिस तरह का अपेक्षित था वो प्राप्त नहीं होगा। हालांकि मैं तब भी कहूंगा जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए। विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन सामान्य मेहनत की अपेक्षा परिणाम थोड़ा कम मिलेगा। सेहत का विशेष ख्याल रखिएगा। सेहत बढ़िया नहीं दिखाई पड़ता, सेहत में परेशानी, कफजन्य रोगों से आज आपको परेशानी हो सकती है। भोजन में नमक का त्याग करिए। पूर्व से किसी द्रव्य से भोलेनाथ का अभिषेक करते आ रहे थे तो जारी रखिए। आज का दिव्य महाप्रयोग अवश्य करिए। लकी अंक आपके लिए आज एक, लकी कलर आपके लिए आज काला है। मीन की बात कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, हर तरह से बढ़िया है। कार्यस्थल पर अधिकारी जहां आपकी बातों को महत्व देंगे, वहीं कार्यक्षेत्र में मान सम्मान मिलेगा। दूसरों की आप मदद करेंगे और वहीं कोई पुराना अनसुलझा मामला जिसको लेकर के परेशान चल रहे थे वो सुलझ जाने वाला है। दोस्त, प्रेमी, हर किसी के साथ संबंध में मधुरता आएगी। दोस्त के साथ अगर संबंध में कोई कमी आ गई थी तो वो दूर हो जाएगी। घर परिवार सबका सहयोग मिलेगा। घर का माहौल बड़ा ही खुश खुशहाल रहने वाला है। जीवन साथी से आपको सहयोग मिलेगा।
और कोई बड़ा निर्णय आप लेने वाले हैं तो उसमें पूरा का पूरा आपका परिवार शामिल होगा, यानी सबका समर्थन आपको मिलेगा। जितने भी आपके रोजमर्रा के काम हैं सभी के सभी पूरे होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। तो भूमि, भवन, वाहन से संबंधित कोई कार्य है वहां भी आपको सफलता मिलने वाली है। कारोबार में आज व्यस्तता रहेगी, तो वहीं मीडिया फील्ड से जुड़े लोगों के लिए दिन बेहद खास, बहुत अच्छा है। राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, जबरदस्त है दिन, सफलता प्रदायक है दिन। अपने खर्च पर नियंत्रण रखना है, किसी भी प्रकार से बहस या मतभेद से या ऐसी स्थिति बनती हो तो वहां से दूरी बना करके रखना है। हालांकि मैं एक बात आपको बताना चाहता हूं, सत्य के साथ रहिएगा, सत्य का समर्थन करिएगा, अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध में सकारात्मक बदलाव आ रहा है, कोई परेशानी थी वो दूर हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन बिल्कुल सुखद, माहौल घर का बढ़िया है ही। विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, यानी मिला जुला करके मीन राशि के जातकों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। कोई परीक्षा इत्यादि आपने दे रखी थी उसका सुखद परिणाम आएगा। पुराने रोगों से मुक्ति मिल जाएगी और सेहत में बिल्कुल सुधार आने वाले नहीं, हर प्रकार से मीन राशि के जातकों के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। वाहन चलाते समय जरा सावधान रखिएगा, अन्यथा चोट चपेट की कोई घटना हो सकती है, बस इतनी सावधानी है। पूर्व से किसी द्रव्य से भोलेनाथ का अभिषेक करते आ रहे थे वो जारी रहेगा। आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिएगा, आपकी सुरक्षा के लिए बेहद जरूरी है। आप किसी भी तरह से राहु केतु से ग्रसित हैं या पीड़ा देख रहे हैं, मुक्ति मिल जाएगी। लकी अंक आपके लिए आज छह है और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।